नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं post Rigvedic period से संबंधित कुछ प्रश्नों के बारे में जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। इस वीडियो से पहले हमने Rigvedic period के बारे में डिस्कस किया था और उससे रिलेटेड हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे जो अक्सर exams में पूछे जाते हैं। आज का टॉपिक है post Rigvedic period, जिसे, जिसके अंदर आप देखेंगे तो बाकी के तीन वेद लिखे गए थे, जैसे yajurved, सामवेद, then atharvaved. ठीक है, तो atharvaved को भी हम ऐसा कह, माना जाता है कि पोस्ट Rigvedic के बाद जो पीरियड आता है उसके अंतर्गत लिखा गया था, but that is a part of post Rigvedic period. ठीक है, तो कंप्लीशन में हो सकता है कि वो और लास्ट तक गया हो, लेकिन स्टार्टिंग उसकी post Rigvedic period में ही हो गई थी। तो इनसे संबंधित हम आज सारे पॉइंट्स क्लियर करेंगे जो हमारे exams में पूछे जाते हैं। आप देख रहे हैं जीएस विद Mayank Sir और हम शुरू करते हैं आज का पहला सवाल। देखिए, पहला क्वेश्चन कहता है उत्तर वैदिक सभ्यता का काल क्या था। ठीक है, post Rigvedic period का काल क्या था। ठीक है, Rigvedic period का काल हमने देखा था कि ये हमारा 1500 से लाइक 1000 बीसी तक था। अब ये 1000 बीसी से 600 बीसी तक था। तो what was the period of later Vedic civilization? तो लेटर वैदिक वैदिक सिविलाइजेशन या फिर post Rigvedic सिविलाइजेशन का जो टाइम पीरियड था वो 1000 बीसी से 600 बीसी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर वैदिक काल में आर्य बस गए थे, यानी Rigvedic काल के बाद जो आर्यंस का जो साम्राज्य बढ़ना शुरू हुआ वो जा कर के कहाँ तक बसा था? तो इसका आंसर है गंगा यमुना दोआब तक बसा था। ठीक है, तो ये गंगा यमुना दोआब तक बसा था। इससे संबंधित एक क्वेश्चन के बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था। तो during the later Vedic period Aryans settled in Ganga Yamuna Doab, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। उत्तर वैदिक काल में राजा को क्या कहा जाता था? ठीक है, वहां पर हमने देखा था कि लाइक परिवार से लेकर के राजा तक हमने डिस्क्राइब किया था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में हम लोग राजा को क्या कहते थे? तो राजा को हम लोग सम्राट कहते थे। ठीक है, during the later Vedic period the king was called as Samrat. ठीक है, सम्राट बन गए थे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तर वैदिक काल में शूद्र का देवता कौन था? उत्तर वैदिक काल में शूद्र का देवता था पूषा। ठीक है, who was the god of Shudra in later Vedic period? तो that was Pushan. ठीक है, तो पूषा आप याद रखिएगा शूद्रों का, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक युग के दौरान समाज को कितने वर्गों में विभाजित किया गया था? तो पूरे वैदिक पीरियड पे भी डिस्कस करते हैं तो यही क्वेश्चन बनता है कि समाज को कितने वर्णों में विभाजित किया गया था। शायद पिछली वीडियो में भी हमने इस पर चर्चा किया हो, तो इसमें हमने चार पर टिक लगाना है। During the later Vedic age society was divided into classes. Four classes में डिवाइड किया गया था, चार वर्ण विभाजित किए गए थे, जिसमें सबसे पहले ब्राह्मण था, फिर दूसरा क्षत्रिय था, फिर तीसरा वैश्य था और चौथा शूद्र जाति था। तो चार ये वर्ण थे जिनमें जिनमें लोगों को विभाजित किया गया था। तो यही क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक युग के दौरान समाज को चार वर्णों में विभाजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वैदिक काल में रथ बनाने के लिए प्रसिद्ध था? ठीक है, रथ को इंग्लिश में चेरियोट कहते हैं और आ, आगे चल के आगे के टॉपिक्स में इससे संबंधित एक क्वेश्चन भी बनता है तो हम डिस्कस करेंगे। चेरियोटर होता है जो रथ का चालक होता है, ठीक है। तो चेरियोट यानी रथ को का जो निर्माण हुआ करता था वो कहाँ हुआ किया करता था? तो वो प्रयाग में हुआ करता था, ठीक है। तो रथों का निर्माण जो होता था उत्तर वैदिक काल में वो प्रयाग में हुआ करता था, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, उत्तर वैदिक काल के दौरान समाज के वर्ग थे। देखिए अभी मैंने बताया था कि समाज को चार अलग वर्गों में बांटा गया था, वर्णों में बांटा गया था। वो कौन-कौन से थे? अब वो यहाँ पर पूछ रहा है कि ब्राह्मण और क्षत्रिय बिल्कुल थे, ब्राह्मण और क्षत्रिय थे, वैश्य भी था और शूद्र भी था, ठीक है। तो ये चारों वर्ण थे, तो इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी, ठीक है। तो चार वर्णों में विभाजित किया गया तो आंसर हुआ उपरोक्त सभी, सभी। The classes of society during the later Vedic period were Brahmins, Kshatriyas, Vaishyas और शूद्रास। तो answer is all the above. Next question देखिए, उत्तर वैदिक काल के अंत तक आर्यों ने स्थापित किया। उत्तर वैदिक काल यानी कि जब ऋग पूरा वैदिक पीरियड समाप्त होने की कगार पर था, तो हमने पहले में ये डिस्कस किया था कि सबसे पहले परिवार आता था, फिर आपके पास परिवार के बाद फिर वो कुल आता था, फिर कुल के बाद ग्राम आता था, फिर ग्राम के बाद जनपद बना। तो वही चीज़ पूछ रहा है कि ये सारी प्रक्रिया को करते हुए उत्तर वैदिक काल के अंत तक आर्यों ने क्या स्थापित किया, यानी कि उन्होंने या कितने राज्य स्थापित कर लिए, तो इसका आंसर बनता है 16 राज्य को स्थापित किया था। तो 16 किंगडम्स को स्थापित किया था, जिसे हम महाजनपद भी कहते हैं। इनको हम महाजनपदाज भी कहते हैं, ठीक है। और आगे के टॉपिक्स में हम महाजनपद के बारे में ही पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो महाजनपद यानी 16 राज्य स्थापित किए थे। सबसे पहला ये महाजनपद से भी क्वेश्चन पूछता है कि क्या कहा जाता है उनको, तो उनको महाजनपद कहा जाता है। आर्यों द्वारा स्थापित 16 राज्यों को कहा जाता था। देख लीजिए क्वेश्चन पूछ भी दिया कि the 16 kingdoms established by the Aryans were called as janpad, साम्राज्य, महाजनपद या महाराज्य, तो दैट इज महाजनपद, ठीक है। तो 16 राज्य जो आर्यों ने स्थापित किए थे उनको महाजनपद कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, उपनिषद कहे जाते हैं। उपनिषद को क्या कहा जाता है? उपनिषद आर ऑल्सो कॉल्ड, तो उपनिषद को और भी कहा जाता है, उपनिषदों को वेदांत कहा जाता है, ठीक है ना। तो उपनिषद को, Upanishad are also called Vedantas. Next question देखिए, निम्नलिखित में से कौन से आश्रम प्रणाली से संबंधित है? ठीक है ना, ये आश्रम प्रणाली से कौन सा संबंधित है? तो देखिए आश्रम होता है, जैसे गृहस्थ आश्रम होता है, ब्रह्मचर्य आश्रम होता है, वानप्रस्थ होता है, संन्यास होता है। यानी ये व्यक्ति का अकॉर्डिंग टू एज जो होता है ना, उसके जो कर्म होते हैं या उसकी जीवन शैली होती है, उसी को डिफाइन किया जाता है आश्रम्स के तौर पे। तो अगर इस क्वेश्चन को देखा जाए तो इस, इसके तीनों ही आंसर सही हैं। निम्नलिखित में से कौन से आश्रम प्रणाली से संबंधित है? तो गृहस्थ आश्रम भी होता है, ब्रह्मचर्य आश्रम भी होता है, वानप्रस्थ भी होता है और संन्यास भी होता है। तो आंसर जो है वो उपरोक्त सभी है। Which of the following belongs to the ashram system? तो गृहस्थ, ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ और संन्यास, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन चार वर्ण प्रणाली में शामिल है? कौन चार वर्ण प्रणाली में शामिल है? तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चारों फिर से एक बार अलग तरीके से प्रेजेंट होके आ गए क्वेश्चन। तो वर्णों की प्रणाली में कौन सा शामिल है? तो ये चारों ही शामिल हैं। The four varna system consist of Brahmin, Kshatriya, Vaishya and Shudras. हाँ, इसमें एक क्वेश्चन और भी कुछ पूछ सकता था कि इसकी जगह पे नहीं शामिल है, अगर वो पूछता तो इन चारों के अलावा या इन तीन के अलावा, तीन कोई भी तीन के अलावा कोई एक अलग नाम होता तो आप उसको नहीं शामिल है में डाल सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन से उत्तर वैदिक काल के सबसे महत्वपूर्ण देवता थे? ठीक है ना, तो आपने देखा था कि Rigvedic में इंद्र थे, तो ये पूछ रहा है कि लाइक post Rigvedic काल में कौन सबसे महत्वपूर्ण थे, तो यहाँ तीनों को आप टिक करेंगे, प्रजापति, विष्णु, रुद्र, यानी कि ये तीनों ही थे, तो उपरोक्त सभी। Which of the following were the most important gods of the later Vedic period? That was Prajapati, Vishnu, Rudra and all of the above. तो answer is all of the above. Next question, उत्तर वैदिक काल के दौरान शासकों द्वारा आयोजित बहस यानी कि डिबेट होता था, जो रूलर्स थे वो लोग डिबेट ऑर्गेनाइज कराते थे, तो उस डिबेट को क्या कहा जाता था? तो उस डिबेट को कहा जाता था ब्रह्मोद्यास, ठीक है ना, ब्रह्मोद्य। तो यहाँ से आप देख सकते हो, किसी को अगर हिंदी में दिक्कत हो तो ब्रह्मोद्यास कहा जाता था, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा कि शासकों द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाने वाले डिबेट को ब्रह्मोद कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर वैदिक काल का गंधार साम्राज्य अधिकतर निम्न में से किस स्थान पर था? तो गंधार वाला जो क्षेत्र था वो कहाँ पर हुआ करता था? तो गंधार का जो अधिकतम क्षेत्र हुआ करता था वो रावलपिंडी और पाकिस्तान का पेशावर जिले के क्षेत्र में हुआ करता था। Gandhara kingdom of the later Vedic phase was mostly located at which of the following places? तो ये रावलपिंडी एंड पेशावर डिस्ट्रिक्ट, क्योंकि आप जानते हैं कि वैदिक पीरियड के लोग सबसे पहले पंजाब, पंजाब या फिर पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में ही आकर के बसे थे, तो वो वही उनका मुख्य रूप से क्षेत्र हुआ था, हुआ करता था, जिसे वो लोग गंधार भी कहा करते थे। नेक्स्ट में निम्नलिखित में से कौन वैदिक और गैर वैदिक लोगों के बीच प्रारंभिक भेदभाव का आधार था? तो देखिए, जब वर्ण में डिवाइड कर दिया गया लोगों को ना, तो वर्ण व्यवस्था बना दिया गया, या तो वहीं से क्या हो गया था, लोगों के अंदर भेदभाव शुरू हो गया। जिस भेदभाव का विरोध करने के लिए ही आप आगे लाइक बुद्धिज्म और जैनिज्म को भी अपने इस इतिहास के अंतर्गत पाएंगे, जो आकर के इसके अगेंस्ट में हो गए कि भाई वर्ण व्यवस्था ठीक नहीं है, आप किसी भी आदमी को वर्णों में नहीं बांट सकते। तो ये वर्ण व्यवस्था ही एकमात्र ऐसी चीज़ थी तो गैर वैदिक लोगों के बीच या वैदिक लोगों के बीच में भेदभाव का आधार बन गई थी, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वेद कई बीमारियों के उपचार पर केंद्रित है? ठीक है, जो बीमारियों के उपचार से संबंधित वेद है वो कौन सा है? Which of the following Veda focuses on treatment of several allied ailments, ठीक है ना, एलिमेंट्स यानी कि बीमारियों से। तो इसमें आइए atharvaved जो है वो आपकी बीमारियों से संबंधित जो उपचार हैं वो आपको atharvaved में मिलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या वैदिक ग्रंथों में उल्लिखित नहीं है? इनमें से क्या नहीं लिखा गया है? Which of the following was not mentioned in the later Vedic text. यानी लेटर वैदिक टेक्स्ट का मतलब क्या है कि जो भी लेटर आता है बाद वाला जो लिटरेचर्स लिखे गए, टेक्स्ट लिखे गए, उनमें क्या मन लाइक मौजूद नहीं है, चाहे वो आपका Rigvedic में हो, चाहे वो उसके बाद आपका लेटर वैदिक हो। तो इसमें देखिए ब्रह्मचर्य आपने देखा, गृहस्थ आश्रम देखा, वानप्रस्थ देखा, आपने सन्यासी नहीं देखा, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा वो सन्यासी हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा कि सन्यासी के बारे में लेटर वैदिक टेक्स्ट में लिखा नहीं गया है, चर्चा नहीं की गई है। निम्नलिखित में से कौन सा बर्तन उत्तर वैदिक काल में पाया गया था? कौन सा बर्तन पाया गया था? लाल बर्तन, धूसर रंग का यानी पेंटेड ग्रे वेयर, या काला और लाल बर्तन, या ऊपर सभी। तो देखिए इसमें लाल बर्तन भी था, ग्रे कलर का बर्तन भी था, काला और लाल <coughs> आपको मिल ही गया। ग्रे कलर लगभग काले टाइप का ही होता है, बट पूरा काला नहीं होता है, वो आप जानते होंगे। तो इसका आंसर हुआ ऊपर के सभी, उपरोक्त सभी, यानी ये सारे ही बर्तन आपको लेटर वैदिक पीरियड में पाए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, वह धातु जिसे वैदिक युग में श्यामा या कृष्ण अयस कहा जाता था। देखो श्यामा से या फिर कृष्ण से आपको काला रंग दर्शाना पड़ेगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि ब्लैक कलर की बात हो रही है। और हमें पता है कि Rigvedic काल में हमें लाइक लोहा के बारे में प्रमाण नहीं मिले थे, हमें पोस्ट वैदिक पीरियड में जाते जाते हमें लोहा के बारे में पता चल गया था। तो आंसर इज आयरन, ठीक है। The metal which was called Shyama और Krishna Ayas in Vedic age is iron. Rigved किससे संबंधित है? अब देखिए यहाँ पर चारों वेद से संबंधित क्वेश्चन पूछता है कि कौन सा वेद किससे संबंधित है। तो rigved किससे संबंधित है? संगीत से, श्लोक से, कर्मकांड या जादू टोना। तो आपने शुरू में देखा था कि rigved में श्लोक मिलते हैं, ठीक है ना, और श्लोकों की संख्या भी मैंने आपको आ, बताई थी कि rigved में कितने नंबर ऑफ श्लोक्स थे। तो अभी हम उनकी चर्चा नहीं करें, बस इतना समझिए कि rigved में श्लोक मिलते हैं। नेक्स्ट है सामवेद किससे संबंधित है, ठीक है। तो सामवेद किससे संबंधित है? सामवेद संगीत से संबंधित है, है ना। आप यहाँ सॉन्ग की जगह आप म्यूजिक भी कर सकते हो, तो ये संगीत से संबंधित है। ये आप ध्यान रखिए कि rigved सॉरी सामवेद संगीत से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, atharvaved किससे संबंधित है? संगीत, श्लोक, कर्मकांड या जादू टोना? तो ये आप ध्यान रखिएगा कि atharvaved जो है ना वो जादू टोना से, चार्म्स एंड स्पेल्स, आकर्षण करके किसी को मोहित कर लेना या फिर अलग-अलग प्रकार से जादू टोना करके उसको अपने वश में कर लेना, ये आपको atharvaved में मिलता है। yajurved किससे संबंधित है? तो yajurved को आप देखेंगे ये कर्मकांड से संबंधित है, रिचुअल्स को डिफाइन करता है, ठीक है। अंतिम कौन सा वेद लिखा गया था? तो अंतिम वेद जो लिखा गया था वो atharvaved था और पहला वेद जो था वो rigved था, ठीक है। rigved के बाद आपका yajurved, yajurved के बाद आपका सामवेद और सामवेद के बाद आपका atharvaved. तो ये देखिए rigved, yajurved, सामवेद, ठीक है, सामवेद और फिर आपका atharvaved. तो ये आप ध्यान रखिएगा आर वाई एस ए। तो ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बनता है कि कौन सा वेद जो है वो सबसे अंत में लिखा गया था, तो उसे हम atharvaved कहेंगे और उसका वही सही जवाब होगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी और इसी तरह से आप टॉपिक वाइज ये चाहे आप इसको क्वेश्चन आंसर सेशन कह लीजिए या फिर इसको आप वन लाइनर में भी अपने अकॉर्डिंग तैयार कर सकते हैं कि जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो exams में पूछे जाते हैं वो कौन-कौन से हैं, वो टॉपिक वाइज मैं आपको दे रहा हूं। और आपको उम्मीद करता हूं कि आप इन सब चीज़ों को ध्यान से देख भी रहे होंगे और लास्ट में जब दो चार टॉपिक्स हमारे कंप्लीट हो जाएंगे ठीक ठाक से तो हम उस पर एक क्वेश्चन आंसर सेशंस भी प्लान करेंगे और फिर देखेंगे कि आप लोग कितनों का सही जवाब दे पाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलता हूँ जल्दी अगली वीडियो में। और बाकी आप जानते ही हैं कि अगर आपको हमारे किसी भी तरह का लाइक स्टडी मटेरियल या प्रैक्टिस या कुछ चीज़ें चाहिए तो आप हमें नीचे दिए गए लाइक STC the EDUCATORS पर फॉलो कर सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।